नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम rubika liyakat है और आप सब News18 इंडिया पर इस वक्त एक बहुत ही खास साक्षात्कार देखने वाले हैं, एक इंटरव्यू। आजकल सबसे ज्यादा चर्चा Ram Mandir की है। Ram Mandir में जिन मेहमानों को बुलाया था उनमें से एक मेहमान आजकल न्यूज में छाए हुए हैं। वजह है उनके खिलाफ फतवा जारी होना। ऑल इंडिया इमाम एसोसिएशन के प्रेसिडेंट यानी अध्यक्ष इमाम उमर इलियासी साहब इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
वालेकुम बहुत शुक्रिया।
इमाम साहब, फतवा जारी हुआ एक इमाम के खिलाफ,
जी जी,
क्या वजह है?
हैरानी की बात है, क्योंकि ये भारत में, भारत के इतिहास में ये पहली मर्तबा है कि किसी इमाम और चीफ इमाम के, के लिए फतवा जारी होना। चूँकि ये फतवा एक आम फतवा नहीं है, ये कुफ्र का फतवा है। सबसे
अब हिंदुस्तानी दर्शकों के लिए आप बता पाए कुफ्र के माने क्या है?
कुफ्र के माने तो, कुफ्र के माने तो आज के हिसाब से तो
अधर्म,
अधर्म, इस्लाम से खारिज हो जाना, अपने धर्म से खारिज हो जाना, उसका मायना कुफ्र का फतवा है। लफ्ज़ वैसे काफिर है, कुफ्र काफिर से बना है।
हम्म,
वैसे तो ये मुझ पर लागू नहीं होती ये वाली बात, कुफ्र का फतवा, चूँकि काफिर के मायने नॉन बिलीवर्स के होते हैं, नास्तिक के होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिलीवर हूँ, आस्तिक हूँ, एक ईश्वर में, अल्लाह में ईमान मेरा रहता है, तो मैं काफिर हो ही नहीं सकता।
मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूल।
जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह और जिसने एकम ब्रह्मम द्वितीय नास्ति कह दिया, बस वो आस्तिक है, वो काफिर हो ही नहीं सकता।
तो ये फतवा कहता क्या है कि आप इस्लाम से खारिज?
जी, उनकी निगाह में, क्योंकि उनको ये पता है, उनको ये शायद जानकारी नहीं है कि ये भारत है। ये जो भारत है, ये वो भारत है जहाँ सर्वधर्म समभाव है। ये वो, ये भारत वो है जहाँ अनेकता में एकता है।
हम्म,
ये इस्लामिक देश नहीं है, इसलिए ये फतवा मुझ पर लागू नहीं होता। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ रुबिका कि जिस तरह से इसकी शुरुआत हुई है, मैं राम जन्मभूमि ट्रस्ट ने मुझे निमंत्रण दिया, मैं वहाँ गया। दो दिन मुझे लगे इस पर बहुत विचार किया। मुझे अंदाज़ा था विरोध होगा, लेकिन इतना विरोध होगा कि कुफ्र का फतवा मुझ पर लागू हो जाएगा, ये मुझे अंदाज़ा नहीं।
आपने कहा दो दिन लिए, आ, क्या सोचने में दो दिन लिए?
दो दिन सोचने में इसलिए लिए रुबिका, क्या मैं इतना बड़ा फैसला लेने जा रहा हूँ, लोग, समाज उस पर क्या रिएक्ट करेगा, उसको मेरे मन में भाव आया।
हम्म।
लेकिन लास्ट में यही तय हुआ, नहीं मैंने किसी से इस पर चर्चा नहीं की, किसी को घर में तक मैंने नहीं बताया, क्योंकि ये फैसला मैंने अपने अंदर लिया और अल्लाह को हाजिर नाजिर करके लिया।
आपने अपने लोगों से बातचीत की?
और मैंने फिर मेरे मन में फिर ये विचार आया कि मुझे जाना चाहिए, अतीत को भूलना चाहिए। लाखों लोग मारे जा चुके, बहुत राजनीति हुई इस विषय पे। मुझे लगता है कि मेरे पहुंचने से एक सौहार्द का वातावरण पैदा होगा, देश में एक अच्छा पैगाम जाएगा और देश में अमन शांति होगी।
हम्म।
ये पैगाम को लेके पैगाम मोहब्बत में गया था। वहाँ जाके मैंने रूबी का सबसे पहले निकलते ही ये पैगाम मोहब्बत का संदेश दिया था, जिसमें मैंने कहा था कि हमारी सबकी जातियाँ ज़रूर अलग हो सकती हैं, हमारे सबकी पूजा पद्धति ज़रूर अलग हो सकती है, हमारे सबके धर्म ज़रूर अलग हो सकते हैं, हमारी हमारी आस्थाएं ज़रूर अलग हो सकती हैं, लेकिन हमारा जो सबसे बड़ा धर्म है वो इंसान और इंसानियत का है।
हम्म। हम्म।
हम भारत में रहते हैं, हम भारतीय हैं। आओ हम सब मिलकर भारत को मजबूत करें, भारतीयता को मजबूत करें, राष्ट्र सर्वोपरि है। ये मेरा पैगाम मोहब्बत था।
लेकिन आप पर जो ये आरोप लगा रहे हैं वो ये कह सकते हैं कि आप तो संघी हैं।
जी नहीं, उनके किसी के कहने से मुझ पर कोई फर्क नहीं पड़ता। दरअसल क्या हुआ कि जैसे ही रूबी का ये पैगाम मोहब्बत का मेरा निकला, तो जो मोहब्बत जिनको पसंद नहीं है, नफ़रत वाले लोग, उन्होंने इस मेरे बयान को जिस तरह से लिया और मेरे ख़िलाफ़ 22 जनवरी से लेकर अब तक मेरे तमाम मेरे ख़िलाफ़ मेरे टेलीफोन्स पर, मेरी ईमेल्स पर, मेरे सोशल मीडिया, तमाम देश भर में मेरे ख़िलाफ़ इन्होंने नफ़रत का माहौल बनाना शुरू किया।
हम्म। मतलब वो फतवा ऐसा जारी किया है कि आपका नंबर तक उसमें जारी कर दिया गया है।
उसमें मेरा नंबर दिया। रूबी का इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट बात है जो मैं आ, आपके माध्यम से सबको बताना चाह रहा हूँ।
अगर इजाज़त तो बस मैं एक बार दर्शकों को बता देना चाहती हूँ।
जी जी ज़रूर, एक बार ये जो ये फतवा है है तो उर्दू में, और अगर आप इसको देखेंगे इसके पीछे मेरा नंबर भी है जो उन्होंने अपने फतवे में इसको डिक्लेयर करके।
हाँ, उर्दू में ये फतवा जो है, हम्म, मैं वहाँ उंगली रख रही हूँ, मैं वो नंबर जो है, आ, हम समझदार लोग हैं, ज़िम्मेदार लोग हैं, और ये आ, मैंने वहाँ उंगली रख ली है, लेकिन ठीक उस आ, उंगली के नीचे बस इतना बता देती हूँ, ये देखिए ये नंबर जो है बाकायदा वो नंबर तक इस फतवे में जारी और ये सार्वजनिक किया गया है।
जी अल्हम्दुलिल्लाह, जी जी, सार्वजनिक किया। और उन्होंने उन्होंने इसमें लिखा भी है कि आपको ये फतवा हर मुसलमान, हर इमाम और हर मस्जिद को भेजना लाजिम होगा। उन्होंने इस तरह से इसको स्प्रेड किया तो मेरे पास मेरे नंबर्स पर धमकियों के फ़ोन आने शुरू हो गए।
हम्म। हम्म।
इसमें तीन बिंदु रूबी का बहुत इंपॉर्टेंट है।
ये हैं कौन जिन्होंने आपके खिलाफ फतवा जारी किया?
जो ये मोहम्मद मोहम्मद इनका नाम है मोहम्मद साबिर हुसैनी नाम के ही हैं। इनकी क्लासेस चलती हैं मुफ्तियों की, जिसका इन्होंने लिखा है मुफ्ती साबिर क्लासेस हैं, इनकी इंस्टीट्यूट है कोई मुफ्तियों का।
अच्छा, इमाम और मुफ्ती में फ़र्क तो इमाम साहब बता दीजिए।
एग्जैक्टली exactly. इमाम तो वो होता है कि जो जो लीडर होता है, इमाम वो होता है जो जिनके नमाज पढ़ी जाती है, इमाम वो होता है जो जिसको, जिसकी मान्यता सबसे ज़्यादा मानी जाती है।
इमाम वो जिनके जिनके पीछे नमाज पढ़ी जाती। और मुफ्ती वो होते हैं जो इमाम तैयार करते हैं,
मुफ्ती होता है कि जिन्हों नहीं, मुफ्ती वो होता है कि जिसने इस्लामिक स्टडीज़ में डॉक्टरेट की होती है, पीएचडी की होती है, इसलिए उनको अथॉरिटी होती है फतवा देने के लिए।
पीएचडी। हम्म कि इकलौते वो हैं मुफ्ती जो फतवा दे सकते हैं।
इन्होंने जो दे सकते हैं। अब तीन चीज़ें हैं, तीन बिंदु हैं इसमें बहुत इंपॉर्टेंट।
हम्म
पहला बिंदु है जो जिस जो कुफ्र का फतवा इन्होंने जारी किया है, जिसमें बहुत सारी सजाएं ना, नाफिज हो जाती हैं।
हम्म
पहली बात तो मैं इस फतवे को मानता नहीं हूँ और ना मुझ पर लाजिम होता है, चूँकि इस्लामिक देश नहीं है भारत। लेकिन उन्होंने जो बिंदु दिए हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्होंने कहा कि आप राम प्राण प्रतिष्ठा में गए थे एज ए इमाम और चीफ इमाम, आप दोनों पद हैं आपके पास, इसलिए आप इस्लाम से खारिज। दूसरा आपने जी
नहीं, मैं पह, मैं पहले बिंदु पर रुकना चाहती हूँ इमाम साहब। तो एक इमाम की हैसियत से और चीफ इमाम की हैसियत से मैं दर्शकों को बता देना चाहती हूँ कि पूरे दुनिया में इमाम जो एसोसिएशन को अगर आप तोलें तो ये सबसे बड़ा इमाम एसोसिएशन, लार्जेस्ट इमाम एसोसिएशन है।
जी लार्जेस्ट यस जी हाँ
इनफैक्ट इमाम साहब और वेबसाइट पर भी दावा किया गया है कि 50% से ज़्यादा इमाम जो हिंदुस्तान में है वो इस एसोसिएशन से कहीं ना कहीं जुड़े हुए हैं।
जी जी बेशक
तो ऐसे में आपका वहाँ पर जाना, तो क्या बाकी इमाम इस बात को लेकर रुष्ट हैं, गुस्से में हैं?
जी।
उनका ये मानना है कि मतलब भगवान की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है और आप वहाँ पहुँच गए।
इसी इसीलिए चूँकि अभी आया ही हूँ और मैंने ये फतवे को भी, इस फतवे को चूँकि मेरा ऑल इंडिया इमाम ऑर्गेनाइजेशन का खुद का एक यूनिट है दारुल इफ्ता, हमारा खुद का है सेंट्रल दारुल कज़ा, उसमें मैंने ऑलरेडी भेज दिया है, इस पर काम हो रहा है।
ठीक है,
लेकिन जो तीन बिंदु हैं, मैं तीन पहला बिंदु की हैसियत से मैं नहीं जा सकता, इसलिए इस्लाम से खारिज हो गए।
वो पहला बिंदु कि इमाम की हैसियत से आप वहाँ गए, ठीक है,
दूसरा बिंदु इसमें है कि आपने कहा है कि राष्ट्र सर्वोपरि है, आपने धर्म को नीचे कर दिया, राष्ट्र को ऊपर कर दिया, इसलिए आप इस्लाम से खारिज हो गए।
ठीक है।
तीसरा उनका कहना बिंदु यह है कि आपने कहा कि इंसान और इंसानियत वो ऊपर है, धर्म नीचे है, तो आप इसलिए खारिज हो गए। तो मैं तीनों को रूबी का एक जवाब देना चाहता हूँ। पहला जवाब, प्राण प्रतिष्ठा में मैं क्यों गया? प्राण प्रतिष्ठा में मैं गया आपसी सौहार्द के लिए, पैगाम मोहब्बत लेके अपने देश के लिए। दूसरा, उन्होंने कहा है कि राष्ट्र सर्वोपरि है। राष्ट्र सर्वोपरि मैंने इसलिए कहा कि हमारी सब हिंदू अपनी आस्था से जुड़ा है, पूजा पद्धति है, मुसलमान अपनी आस्था है, इबादत करता है, हर धर्म अपनी अपनी आस्थाएं करता है, तो उनको सबको इजाज़त है। लेकिन हम ये कह रहे हैं कि हमें हिंदू नहीं होना, हमें मुसलमान नहीं होना, हमें ईसाई नहीं होना, हमें अगर हम भारतीय बन जाएं तो वो मेरा इशारा भारतीय होने का था।
हम्म।
इसलिए मैंने भारत और भारतीयता को ऊपर लाया, राष्ट्र सर्वोपरि है, इसलिए मैंने ये बात उस नज़र से कही।
लेकिन मैं मैंने जो बात आपसे कही कि आपको एक तमगा अब लगा दिया जाएगा, आपके सीने पर एक जिसे कहते हैं ना आरोप का जो बैज है वो लगा दिया जाएगा कि कि आपके अब्बा भी इमाम रहे और वो भी संघ के बड़े करीब थे।
जी। जी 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 हाँ
पहली बार अगर आरएसएस मुखिया किसी मस्जिद में गए तो वो यही मस्जिद थी जहां हम इस वक्त बैठे हुए हैं, यहाँ पर आए थे।
जी सही, जी हाँ मेरे पास आए,
आप संघ के हमेशा से करीब रहे हैं और इसलिए वो आप पर आरोप लगा सकते हैं कि आप तो संघ के लिए काम कर रहे हैं।
सही है। वही मैं बताना चाह रहा हूँ कि मैं देश के लिए काम करता हूँ, ना मैं किसी पार्टी के लिए काम करता हूँ, ना मैं किसी संस्था के लिए काम करता हूँ, मैं सिर्फ काम करता हूँ अपने देश के लिए। राष्ट्र सर्वोपरि है, ये मेरा मकसद है। तीसरा उनका है इंसान और इंसानियत। तो मैं इस पर ये जवाब देना चाहता हूँ कि मैं, हम इंसान हैं, इंसान एक करेक्टर है। अगर इंसान है, इंसानियत उसका जो करेक्टर है, दया का, रहम का, करुणा का, जो उसका काम है, जो उसका कर्म है, वो उसकी इंसानियत है।
हम्म।
हम अच्छे हिंदू तब बन सकते हैं कि जब हम अच्छे इंसान होंगे। हम अच्छे मुसलमान जब ही हो सकते हैं कि जब हम अच्छे इंसान होंगे। तो इसलिए इंसान और इंसानियत को मैंने इस तरह से ऊपर लिया। समझने वाले की समझ है, उन्होंने जो समझा उन्होंने एक कुफ्र का फतवा दे दिया। अब फैसला तो आप सबको करना होगा कि देश को समझना होगा कि मोहब्बत वालों के साथ खड़ा होना है या नफरत वालों के साथ खड़ा होना है।
तो हज़रत आप आप हाँ तो आ, आपको खौफ है कि अब मुखालिफत होगी भयंकर?
मुझे खौफ इसलिए नहीं है, मुझे देखिए मुखालफत का तो स्वाभाविक है, लेकिन इतनी होगी इसका अंदाज़ा मुझे नहीं था। लेकिन मैं उनसे डरने वाला नहीं हूँ, चूँकि प्रोग्राम सार्वजनिक जाने वाला है, उनको लगेगा कि इमाम साहब डर गए, मैं डरने वालों में से नहीं हूँ। पहली बात, ये मेरा पैगाम मोहब्बत है और मैं अपने देश के लिए मैंने इसको किया है और मैं उसी पर आज भी अड़िग हूँ। अगर उनको फतवे देने थे, अगर वो इतने काबिल हैं और इतने, तो मैं कहता हूँ कि उनको फतवा पाकिस्तान के उन लोगों के खिलाफ देना चाहिए था जो आतंकवाद फैलाते हैं। फतवा उनको देना चाहिए था, नाम जैश मोहम्मद रखा हुआ है, लश्कर तैयबा रखा है, Jaish Mohammed, peace be upon, Hizbul Hizbul Mujahideen और I S I S I मतलब इस्लामिक स्टेट, इन तमाम इस्लाम के नाम पे और मोहम्मद के नाम पे, पीस बी अपॉन हिम, उनके नामों पर आपने रखा हुआ है, है?
Hizbul Mujahideen रखा हो।
आतंकवाद आप पूरी दुनिया में फैला रहे हैं। अगर आपको फतवा जारी करना था तो आतंकवाद के खिलाफ और आतंकवादियों के खिलाफ करना चाहिए था। मेरे खिलाफ फतवा दे के आप क्या साबित करना चाहते हैं?
इमाम साहब वो ये सवाल कर सकते हैं कि आपको चुनाव लड़ना होगा, आपकी पॉलिटिक्स में आने की इच्छा होगी, शायद इसीलिए आपने ये कदम उठाया, क्या जवाब देंगे?
मेरी जो उन लोगों को यही मैसेज है कि मेरा मकसद, मेरा जीवन, मेरा काम वो इंसान और इंसानियत है।
हम्म।
राष्ट्र मेरे लिए सर्वोपरि है। मैं राष्ट्र के लिए काम कर रहा हूँ और जहाँ तक मुझे आ, सियासत है, मैं सियासत से भी ऊपर हूँ। मैं चीफ इमाम हूँ भारत का। इससे बड़ा पद मेरे पास चुनाव से, राज्यसभा से, किसी और पार्टी के किसी पद से ऊपर का मेरा पद है, तो मुझे किसी तरह का लालच नहीं है। लेकिन हाँ, इतना लालच लालच ज़रूर है कि हमारे देश में अमन रहे, हमारे देश में खुशहाली हो, हमारे देश मिलकर आगे बढ़े। आज आपको बताऊं रूबिका, आज हमारा देश की आज स्थिति आपको अंदाज़ा लगाइए कि श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारत जिस तरह से तरक्की कर रहा है, जब से 47 से लेकर आज तक हमारा भारत आर्थिक स्थिति में पांचवें अंक पे आ चुका है। भारत चांद पे चला गया, भारत सूरज की तरफ बढ़ रहा है, भारत विश्वगुरु बनने की अग्रसर है। तो क्या इन हालात में
फिर इमाम साहब, वो मैं मैं पूरी बाइज्जत ये कहना चाहती हूँ कि फिर वो कहेंगे कि आप मोदी भक्त हैं, अंध भक्त हैं।
दरअसल मैं बात मोदी जी की नहीं कर रहा, मैं देश की कर रहा हूं। नेतृत्व तो जो करेगा उसको श्रेय जाएगा, लेकिन बात देश की हो रही है। यहाँ देश तरक्की कर रहा है,
तो जो चीज आपको दिख पा रही है हजरत, वो बाकियों को क्यों नहीं दिख पा रही है?
दिखनी चाहिए, अब दिखेगी।
क्यों नहीं दिख पा रही, क्या वजह है?
यही वजह है कि इस बदलते भारत की ये तस्वीर है मेरा वहां जाना। आज का भारत नवीन भारत, आज का भारत उत्तम भारत, आज का भारत श्रेष्ठ भारत, एक भारत होने की बात है, भारतीयता की बात नहीं है।
नहीं, एक चीफ इमाम नरेंद्र मोदी को पसंद कर रहे हैं, उनकी तरफ से किए गए काम आ, की तारीफ कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ ये कहा जाता है कि मुसलमानों और मोदी में खाई है जो कभी नहीं भर सकती है। आपको क्या लगता है, ऐसा कभी नहीं होगा?
बिल्कुल, मैं ऐसा है कि हर आदमी का अपना एक नज़रिया है।
हम्म।
जो लोग विरोध करना है उनको विरोध ही करना है। आज 2014 से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब से प्रधानमंत्री बने हैं, वो लोग जो विरोध कर रहे हैं वो आज भी विरोध कर रहे हैं। उन्होंने एक भी तारीफ नहीं की। मैं तो तब मानता हूं उनको संतुलित कि वो उनकी तारीफ भी करते हैं, बुराई भी करते हैं, लेकिन आज तक विरोध ही विरोध, हर काम का विरोध। तो ये मिजाज बना होता है, जिनका काम विरोध करना है वो विरोधी है, उनको करने दीजिए। लेकिन जब कोई काम बड़ा होता है, जब कोई काम बड़े पैमाने पर किया जाता है तो उसका विरोध स्वाभाविक है। तो ये
तो ये आरोप जो लग रहे हैं कि सरकार के आते बहुसंख्यक जो हैं उनकी तो बात हो रही है, लेकिन अल्पसंख्यक कोने में चले गए हैं, चुप कर दिए गए हैं, डर रहे हैं।
हम्म हम्म ये कहाँ चले गए? ऐसा नहीं है। ये समझने का समझने की बात है और समझने की ज़रूरत भी है। आज जिस तरह से जो भी आ, हमारे देश में जो जो
ऐसा मानते हैं आप? मानते हैं कि मुसलमान डर गया है, वो कोने में धकेला जा चुका है, वो चुप हो गया है?
जो लोगों को दरअसल ये एक अफवाह, एक फैलाई जा रही है, एक माहौल को देश के अंदर एक ख़राब करने की साजिशें रची जा रही हैं, इसकी फिक्र करने की ज़रूरत है। वो वो ताकतें, राष्ट्र विरोधी ताकतें जो एक मुसलमानों को भड़का के, गुमराह करके अपनी राजनीति करने जा रही हैं, ये समझने की ज़रूरत है।
ये कौन लोग हैं?
ये वो लोग हैं जिस देश से प्रेम नहीं करते हैं, ये वो लोग हैं जो कि आज जो जो तरक्की हो रहा है देश, ये वो लोग हैं जिनको पसंद नहीं।
आपको लगता है कि हिंदुस्तान का मुसलमान इन दिनों ज़्यादा तल्ख हो गया है, ज़्यादा कट्टर हो गया है, जबकि वहाँ सऊदी अरब में आप देखिए मंदिर खोला जा रहा है, वहाँ पर तो ऐसी ऐसी खबरें आ रही हैं कि एक्सपेरिमेंट के तहत बहुत से ऐसे फैसले लिए गए हैं जिनको आप मॉडर्न कह सकते हैं, जिनके बारे में मेरे ख्याल से इमाम साहब आपसे बेहतर कोई नहीं जानेगा। आज से कुछ सालों पहले तक हम हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे कि ऐसा होगा। सऊदी अरब और बाकी मुस्लिम कंट्रीज आगे जा रही है और हिंदुस्तान का मुसलमान पीछे की तरफ आ रहा है, ऐसा लग रहा है आपको?
दरअसल ये सोच की बात है, इसमें नज़रिया है। मैं अक्सर ये कहता हूँ कि अपना नज़रिया बदलिए तो नज़ारा बदल जाएगा। आदमी अगर देखिए, कट्टरता कहीं भी अच्छी चीज़ नहीं होती, कट्टरता किसी भी चीज़ में अच्छा नहीं है।
पर क्या हिंदुस्तान का मुसलमान कट्टर हो रहा है?
मुसलमानों को, मुसलमान भारत का वैसे कट्टर आ, पहले तो नहीं था इस तरह से, लेकिन अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ आ, ऐसी शक्तियां हैं जो ऐसे लोग राजनीति कर रहे हैं जो उनको कट्टरता की तरफ लेके जा रहे हैं, लेके जाना नहीं चाहिए, क्योंकि ये समय, इस समय सबको मिलकर चलना चाहिए। कट्टरता कहीं भी हो, किसी धर्म में हो, किसी किसी भी उसमें रूप में अगर आप देखें, वो अच्छी चीज़ नहीं है। आप हम सबको मिलकर रहना है, मिलकर चलना है।
इमाम साहब, इस सोच में आप अपने आप को कभी अकेला पाते हैं?
देखिए, ये
कभी आपको ये लगता है कि ये बात मैं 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 मुसलमानों को क्यों नहीं समझा पा रहा हूँ, ये अपनी कौम को क्यों नहीं बता पा रहा हूँ?
यकीनन मुझे ऐसा फील, एहसास मुझे आता है कि हम क्यों क्यों नहीं समझ पा रहे और हमारे लोग क्यों नहीं समझा पा रहे हैं। कहीं ना कहीं ये गैप है, उसको हमें कम करने की ज़रूरत है। कहीं ना कहीं वो जो कमियां हैं उसको दूर करना चाहिए। तो खाली इमाम इलियासी ही की ज़िम्मेदारी ऐसा नहीं है। मुझे लगता है कि अब सब मिलकर इस भारत और भारतीयता को मजबूत करने की बात हमें करनी चाहिए। अभी ये मौका है और मुसलमानों के लिए तो ख़ास तौर पे मैं अब चूँकि आने वाला जो समय है उसके लिए कहना चाहता हूँ कि मुसलमानों को अब विचार करना चाहिए।
और विचार किस बारे में करना चाहिए?
बहुत विचार वो करना चाहिए कि उनको ये जो उनको जो जहन में कुछ राजनीतिक पार्टियां हैं जिन्होंने हमेशा उनको कहा कि इनसे दूर रहना, जिन्होंने डराया, धमकाया, अपनी राजनीति करी, उनके लिए उनको विचार अब कर देना चाहिए।
विचार हो रहा है कि नहीं, अभी बहुत दूर की कौड़ी है ये?
मुझे लगता है कि कुछ लोगों तो को इसकी बात समझ में आ गई है, लेकिन बड़े पैमाने पर इसमें आ, मेरी तरफ से बस यही पैगाम है कि विचार ज़रूर करना चाहिए।
संघ को आप कैसे देखते हैं?
संघ को मैं एक ऐसी एक संस्था है जो संस्था इस समय देश के अंदर अपने राष्ट्र के लिए और संस्कृति के लिए अपना काम करती है। क्योंकि मेरा उनके साथ जो अनुभव है वो यही है कि वो हमेशा से जैसे एक प्रचारक जीवन होता है, अब जैसे प्रचारक जीवन है, मोहन भागवत जी हैं, उनका जो जीवन है वो राष्ट्र के लिए समर्पित है।
आपने तो उनको राष्ट्र ऋषि कह दिया था, एक फतवा उस वक्त भी जारी हुआ था ना।
इसीलिए राष्ट्र ऋषि भी हैं, राष्ट्रपिता भी हैं। मुझे जी बिल्कुल, मैं आज भी उस पर कायम हूँ, क्योंकि मैंने उनको राष्ट्र ऋषि और राष्ट्रपिता इसीलिए कहा था। राष्ट्रपिता मैंने इसलिए कहा था कि पूरी दुनिया की सबसे बड़ी संस्था है ये, और राष्ट्र ऋषि इसलिए कहा था कि अगर आप इनकी जेबों में देखेंगे तो आपको एक रुपया भी नहीं मिलेगा। इनका झोला, इनकी सादगी, इनका काम, ये समर्पित है, समर्पण है इनका अपने देश के लिए। तो मुझे जहाँ तक लगता है कि ये सफ़ेद वस्त्र इनके वस्त्र हैं, लेकिन ये संत हैं, असल संत हैं जो प्रचारक हैं। इन्होंने भी अपना जीवन, पूरा जीवन अपने राष्ट्र के लिए, अपने देश के लिए समर्पित किया हुआ है।
आ, आ, जो ये सुनेगा वो ये कहेगा कि ईमान साहब ने तो पूरी चाशनी उड़ेल दी है।
नहीं, ये सच्चाई है और सच्चाई छुपती नहीं है। मैंने जो भी कहा, चूँकि मैंने उनको देखा है, यही तो कमी है कि वो जो, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा, जो पिछलियाँ पिछली राजनीतिक पार्टियां थीं, उन्होंने बस हमें डरा के ही तो रखा कि इनसे दूर रहना, इनके नज़दीक ना जाना, इनकी परछाई से भी। वही मैं गलत फहमियों को दूर कर रहा हूँ कि एक बार जब संभव अब्बा ने शुरुआत की थी,
आपके अब्बा ने ये शुरुआत की, हाँ, वो आपको क्या बताते थे?
मैं उनके बताया क्या, उनके साथ में रहा, उनके साथ उन्होंने जो देखा, मैंने जो समझा संघ को, इसी तरह से देखा कि जो बहुत गलत फहमियाँ थी वो यही गलत फहमियाँ थी कि लोग जो है जिस तरह से, चूँकि सबसे पहले उन्होंने इसकी शुरुआत करी थी और वो उस वक्त में उस वक्त के सरसंचालक सुदर्शन जी थे, वो एक शुरुआत थी एक दूसरे के नज़दीक आने की, वहीं से ये डायलॉग शुरू हुआ है, वहीं से ये संवाद चल रहा चला आ रहा है और उसको लेके आगे अब बढ़ा जा रहा है।
हम्म।
देखिए, हम मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि संवाद, डायलॉग एक ऐसा माध्यम है जो हर चीज़ का, हर हल का समाधान डायलॉग है।
नहीं तो कभी आपसे ये कहा गया कि आपकी दाढ़ी उन्हें नापसंद है या उन आपकी टोपी से ऐतराज़ है, या आप ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं कह सकते हैं?
नहीं नहीं, मुझे नहीं, नहीं नहीं, मैं वहाँ दाढ़ी भी मैं वहीं रखता हूँ जी, वो मैं नमाज भी वहीं पढ़ लेता हूँ, दाढ़ी भी रख लेता हूँ। मुझे लगता है कि संघ को ना दाढ़ी से कोई आपत्ति है, ना किसी मुसलमान से आपत्ति है। उन्हें अगर आपत्ति है तो उनसे है कि जो राष्ट्र के साथ राष्ट्र विरोधी हैं।
तो आपसे ये भी कहा होगा कि भारत माता की जय बोलो, जय श्री राम बोलो। वो
मुझे उन्होंने कुछ नहीं बोला, उन्होंने कहा कि जैसे आप चल रहे हैं वैसे चलिए। मुझे तो आज तक कोई कोई डर, कोई भय उनके साथ रह के नहीं हुआ। लेकिन मैं इतना ज़रूर कहना चाहता हूँ कि लोगों को समझ आना चाहिए कि जो जो लोगों ने अब तक हमें डरा के रखा, हमें इनसे दूर रखा, एक बार नज़दीक आके देखो, हकीकत नज़र आ जाएगी।
तो अब वो ये भी तो कह सकते हैं इमाम साहब कि आपको ज़रूर कोई तो ऐसा फ़ायदा वो पहुंचा रहे होंगे जिसकी वजह से इमाम साहब ये सारी बातें कह रहे हैं।
यकीनन यकीनन वो जो हर आदमी का अपना एक नज़रिया है सोचने का, हर चीज़ एक लालच के लिए नहीं होती, हर चीज़ एक फ़ायदे के लिए नहीं होती है। जो जो काम आज प्रचारक जीवन में आरएसएस का जो प्रचारक होता है, जब वो वहाँ से स्कूल करने के बाद, कॉलेज होने के बाद अपना घर भी छोड़ देता है, अपना सारी चीज़ छोड़कर अपना जीवन देश के लिए समर्पित कर देता है, अपना पूरा जीवन राष्ट्र के नाम लाता है, प्रचारक बनता है, तो क्या उसके मन में वो भाव होता है कि मुझे प्राइम मिनिस्टर बनना है? क्या उसके मन में ये भाव होता है कि मुझे कोई बड़ा पद चाहिए या मुझे कोई इंडस्ट्री खोलनी है? ये समझने की ज़रूरत है। संघ हमेशा से जो प्रचारक जीवन है, संघ ने हमेशा संस्कृति की बात करी है, संघ ने हमेशा राष्ट्र की बात करी है, देश की बात की है।
तो इमाम साहब ये भी तो कहा जा सकता है कि इमाम साहब इस्लाम से ज़्यादा संघ की चर्चा कर रहे हैं, संघ के बारे में पीएचडी किए हुए ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं।
नहीं नहीं, एक अच्छा इस्लाम का, एक अच्छा इस्लाम, एक अच्छा मुसलमान होने के नाते ये मेरी जिम्मेदारी है कि जो सत्य है उसको भी तो बताऊंगा।
तो इमाम साहब अब आगे क्या, अब आप क्या करेंगे? फतवा जारी हो गया है और कहते हैं कि एक तो तमाम जो दर्शक हैं, फतवे से माने क्या है, मतलब फतवा जारी हो गया तो क्या मुफ्ती साहब जिन्हें पढ़ा रहे हैं या मुफ्ती साहब का जिन पर असर है, वो तो आपका चेहरा भी नहीं देखेंगे, आपकी जान को भी खतरा हो सकता है।
जी। उन्हें कुछ नहीं। जी। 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 जी।
तो अब आप आगे क्या करेंगे?
दरअसल मैं सबसे पहली बात तो ये है कि ये जिस तरह के जो फतवे इन्होंने जारी किए हैं, मैं फतवों को तो मान ही नहीं रहा। पहले तो लोगों को बता दें कि फतवा माने तो एक राय के होते हैं, फतवा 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 माने राय है, फतवा माने आदेश नहीं है।
फतवा मतलब राय।
दूसरी बात यह है कि उनकी राय है, उन्होंने दे दी, मैंने मैंने देख ली, मैं नहीं एक्सेप्ट करता, और ना मैं उनको मानता, ना मैंने उनको देखा, ना मैं उनको जानता। लेकिन मेरा कहना यह है कि इससे माहौल ज़रूर ख़राब होता है। इससे फतवों को जारी करके कहीं ना कहीं कम्युनिटी के अंदर, देश के अंदर, आपस के अंदर एक माहौल को ख़राब करने की बड़ी साजिश इस फतवे में नज़र आ रही है मुझे। क्योंकि आम चुनाव आने वाले हैं और इस आम चुनाव को देखते हुए वो विरोधी शक्तियाँ कहीं सक्रिय तो नहीं हो गई, कहीं वो हमारे देश के अंदर जो देश तरक्की कर रहा है, देश के अंदर अमन शांति है, उसको ख़राब करने की कोई बड़ी साजिश तो नहीं है।
हम्म।
इसको समझने की ज़रूरत है। मुझे अपनी फिक्र नहीं है, मुझे देश की फिक्र है। इसलिए हमको सतर्क रहने की ज़रूरत है।
अच्छा, ये तो अभी Ram Mandir तक बात थी, अब तो कहा जा रहा है कि काशी भी है और मथुरा भी है, तो इमाम इलियासी इस बारे में क्या विचार रखते हैं, काशी और मथुरा?
इसकी
और फिर अभी आ, कल ही खबर आई है कि जो विष्णु शंकर हैं वो कह रहे हैं कि नहीं, यहाँ पर बहुत से ऐसे मस्जिदें हैं जो मंदिरों को तोड़कर बनाई गई है, तो वहाँ तक पहुंचने में आपको क्या लगता है क्या होना चाहिए, और जिस स्थिति में इस वक्त हम हैं, मुसलमान को क्या सोच रखनी चाहिए और हिंदुओं को क्या, और उससे पहले इमाम साहब की क्या सोच है?
जी। देखिए, चाहे चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुसलमान हो, रूबी का इस बात को ध्यान में रखना है कि यही तो प्रॉब्लम आ रही है कि ये हिंदू हो रहा है, ये मुसलमान हो रहा है। हमें एक होना है और एक होने के लिए हमें भारतीय होना पड़ेगा। जब तक हम भारतीय नहीं बनेंगे हम कहीं तक भी आगे पहुंच नहीं पाएंगे। तो ये सोच, हमारी सोच बदलनी है। पहले सोच हिंदू और मुसलमान से हटा के, जातियों धर्मों से हटा के, पहले अपने आप को भारतीय बना लो पहले, और फिर जहां तक कोई मसला है,
नहीं, पर वो इत, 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 नहीं इमाम साहब, वो इतना बड़ा दिल रखने के लिए तो अभी मुझे लगता है कि मीलों मीलों और सदियों का सफ़र करना होगा। बहुत ऐसे लोग हैं जो ये विचार रखते हैं, लेकिन आप ये कह रहे हैं कि भारतीय होकर सोचना होगा।
यकीनन
तो एक मुसलमान ये कहेगा कि भारतीय होकर सोचूंगा तो फिर ऐसा नज़र आएगा कि बहुसंख्यक यहाँ पर हिंदू हैं, उनका मंदिर है तो उनको वापस दे दो।
नहीं, देखिए, किसी को देना ना देना, आगे क्या होगा, क्या कल क्या होने वाला है, कल कैसे होगा, ये तो अल्लाह बेहतर जानते हैं, हम नहीं जानते। लेकिन हम आज की बात कर रहे हैं। हम आज की बात ये कर रहे हैं कि हमें आज का, हमें भारत और भारतीयता जो हमारा मेन मूल है, मकसद है। हम मंदिर और मस्जिद की मैं बात नहीं कर रहा हूँ।
तो लेकिन काशी और मथुरा को लेकर
मुझे मैं नहीं, मैं किस मैं इस इस सब्जेक्ट को इसलिए कह रहा हूँ कि कल की तो कल देखेंगे, लेकिन कल क्या होने वाला है वो तो मुझे भी नहीं मालूम, आपको भी नहीं मालूम।
हम्म
हम आज की बात कर रहे हैं। आज देश को क्या ज़रूरत है, देश को क्या चीज़ चाहिए, असल चीज़ क्या है, आज हम आने वाली जो जनरेशन्स हैं उनको क्या दे के जाएंगे। ये लड़ाई झगड़ा क्या क्या मकसद बता के जाना चाहते हैं। आज पूरी दुनिया के अंदर तमाम सारी देश नए नए ईजाद कर रहे हैं, नई नई टेक्नोलॉजीज ला रहे हैं, सारे देश अपने अपनी तरक्कियों में लगे हुए हैं। हम यहीं उलझे हुए हैं कि ये ये, ये हरा रंग मुसलमान का हो गया, ये गेरुआ रंग हिंदू का हो गया, गाय हिंदू की हो गई, बकरा मुसलमान का हो गया है। हम इसी में उलझे रहेंगे। हम रंगों में, खानों में, सब इन सब चीज़ों में, ये सब चीज़ों से ऊपर उठना है,
पर ये तो आप ये तो आप ये तो आप इमाम साहब अरसे से कह रहे होंगे ना, लेकिन सम, समझ समझ आ रही है क्या?
इससे ऊपर उठना है। आएगी, एक समय होता है, आती है, कहीं से शुरुआत होती है, कहीं से तो शुरुआत होगी। तो मुझे लगता है कि अभी ये बदलते भारत की तस्वीर यही है कि हम सबको मिलकर भारत और भारतीयता को मजबूत करना है।
हम्म
ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। कल क्या होगा, कल क्या नहीं होगा, कल कैसे होगा, मैं देश मेरे लिए सबसे इम्पोर्टेंट है।
पर इमाम साहब, मैं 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 इतना समझ पाई हूँ कि आप किसी के खौफ में नहीं रहते, आपको कि आप बेफिक्र हैं इस बात को लेकर कि आप आप खुले विचार और मन से बात रखते हैं, और इसीलिए मैं बहुत ईमानदारी से आपसे सवाल पूछ रही हूँ कि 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 ये जो काशी और मथुरा वाला पूरा मामला है, इसको कैसे सुलझाया जा सकता है?
यकीनन, यकीनन। जी, मुझे मालूम है, मैं इसीलिए जी।
अगर कोर्ट में जाता है तो फिर लंबी लड़ाई होगी। आप चाहते हैं कोर्ट हल निकाले या बाहर भी इसका कोई रास्ता समाधान निकल सकता
देखिए, मुझे मुझे जो मुझे लगता है कि अभी तो चूँकि मामला अभी कोर्ट में चल रहा है और और इस बारे में अभी हम कोई फैसला ले या कुछ कह सके, मैं इस, अभी उसमें स्थिति में नहीं हूँ, लेकिन मुझे ये लगता है कि इस समय जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत है वो राष्ट्र निर्माण की है। मुझे फ़िक्र इस बात की है कि राष्ट्र निर्माण कैसे हो।
तो कैसे होगा?
वो राष्ट्र निर्माण की फ़िक्र में भारतीय बनना पड़ेगा मुझे। मुझे हिंदू और मुसलमान से ऊपर उठकर जब मैं भारतीय बन जाऊंगा तो राष्ट्र निर्माण में आ जाऊंगा, जब राष्ट्र निर्माण में आ जाऊंगा तो अपने आप सब कुछ बढ़ता चला जाएगा।
लेकिन आरोप तो ये लग रहे हैं और कांग्रेस की तरफ से, विपक्षियों की तरफ से आरोप लगाए जा रहे हैं कि धर्म जो है उसी का इस्तेमाल करके बीजेपी आगे बढ़ रही है, धर्म को सर्वोपरि रखा गया है।
देखिए, ये कौन क्या कहता है, क्या समझता है, ये उनके अपने अपने एक विचार होता है। हमारा अपना विचार है, उसकी इंपॉर्टेंस है। हम सोचते हैं कि हम जो कर रहे हैं वो भारत के लिए कर रहे हैं, भारतीयता के लिए कर रहे हैं, राष्ट्र निर्माण की बात कर रहे हैं।
हम्म।
हर आदमी अपना सोचता है, अपने देश के लिए क्या करना चाहिए, इसकी फिक्र आज सबको आ जानी चाहिए। क्योंकि अगर आप देखेंगे जापान में जाएंगे, जापान में ये सब प्रॉब्लम नहीं हो रही है, जातियों की, धर्मों की, मंदिर की, मस्जिद की, हर जापानी एक ही काम कर रहा है अपने जापान के लिए। हम सीखना है हमें, हम सब भारतीय बनना है। आप यकीन माने कि हम सबको मिलकर ही अपने राष्ट्र को आगे लेके जाना है, क्योंकि हम तो चले जाएंगे। आज कर के
हर सवाल के जवाब में आप दोबारा राष्ट्र लाते हैं, राष्ट्र निर्माण का जिक्र करते हैं।
मेरे लिए वही पर ही है, मेरे लिए सर्वोपरि वही है, मेरा जहन वही है, मेरा दिमाग वही है, मेरा काम वही है, मेरा ख्याल वही है, मेरा देश है। मैं क्या करूं, मुझे कुछ और दिखेगा नहीं, मुझे सिर्फ राष्ट्र दिखेगा।
इस देश को फिर आगे कौन ले जा सकता है?
हम ही लेके जाएंगे, वो लेके जाएंगे जो राष्ट्र की फिक्र करेंगे, जो राष्ट्र निर्माण होंगे।
मोदी कर रहे हैं राष्ट्र की फिक्र?
यकीनन नेतृत्व आप देख लीजिए। देखिए, मैं किसी के लिए, मैं उनकी पार्टी से नहीं जुड़ा हुआ हूं, और लेकिन कोई अच्छे को तो अच्छा ही कहोगे।
हम्म। राहुल गांधी देश की फिक्र कर रहे हैं?
मैं उनके बारे में इसलिए कुछ नहीं कहता कि चूंकि मुझे किसी के बारे में कहना नहीं है, मुझे इसके लिए कहना है कि जो मौजूदा सरकार है, जो मोदी जी कर रहे हैं, जो मोदी जी ने के नेतृत्व में देश आगे बढ़ रहा है, मैं उनकी बात करता हूँ।
तो इमाम साहब वो कहेंगे कल को अगर मान लीजिए राहुल गांधी पीएम बन जाएंगे तो आप ये कहेंगे कि वो देश को आगे ले जा रहे हैं, इसीलिए हम उनके साथ हैं।
ये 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 ख्वाबी ख्याल जब होंगे जब देख लेंगे।
तो आप आप ये मानते हैं कि वो पीएम नहीं बनेंगे?
नहीं, मैं मेरे मैं अंतर्यामी नहीं हूँ, मैं किसी के बारे में क्या कह सकता हूँ।
विपक्ष को लेकर क्या विचार है आपका?
विपक्ष के लिए सिर्फ यही विचार है कि उनको देश के प्रति ईमानदारी से सबको काम करना चाहिए। राजनीति से, पार्टियों से, धर्मों से ऊपर उठकर देश की फिक्र करने लग जाएं तो मुझे लगता है कि देश बहुत आगे बढ़ जाएगा।
2024 आप मुसलमानों के लिए कैसा देख रहे हैं? देश के लिए तो मैं ज़रूर पूछती आपसे और पूछूंगी भी, लेकिन चूंकि आप चीफ इमाम हैं और ए, एक एक कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, 2024 में आप कहाँ देख रहे हैं?
मैं दो, देखिए मेरे साथ मेरा कहना यह है रूबिका, मुझसे जब कोई बात करता है हिंदू और मुसलमान, वो मेरी समझ में आती नहीं, ना मेरे अंदर जाती। मुझसे कोई बात करता है भारतीय की तो मेरे अंदर जाती है। आप ये कहो कि आने वाले भारत कैसा दिखेगा, हम भारतीयों की क्या जिम्मेदारी है, हमें भारत के निर्माण में कैसे योगदान देना है, ये बात मुझे समझ में आएगी, इसका मैं बहुत अच्छे से जवाब दे सकता हूँ। लेकिन आप मुझे कोई राजनीति की के सवाल होंगे या किसी मुसलमान को लेकर सवाल होंगे, वो मुझे इसलिए समझ में नहीं आते क्योंकि ये ठीक नहीं है।
हम्म। हम्म।
इससे डिवाइड पैदा होता है। यहाँ डिवाइड हो गया ना, ये काला ये गोरा है, ये अमीर है ये गरीब है, ये हिंदू है ये मुसलमान है, ये डिवीज़न पैदा करते हैं।
हम्म।
हमें उनसे ऊपर उठना है। हम इंसान बनेंगे तो हमारे अंदर एक दूसरे के लिए मोहब्बत आएगी, हम भारतीय होंगे तो हमें आपस में मोहब्बत आएगी। तो हमें भारतीय होना है।
अच्छा, अगर मैं ये कहूँ,
मुझे इस समय मेरा एक ही मकसद है रूबिका, हम सबको भारतीय होना
हाँ, मैं समझ गई और मैं आपके इस विचार के साथ 100% इत्तेफाक रखने वालों में से एक हूँ। लेकिन अब सवाल यह है कि आपने क्या, क्या कितने भारतीय आपने बना लिए? एक यहाँ पर सच्चा सपूत बैठा हुआ मुझे नजर आ रहा है जो कह रहा है मैं नहीं, तुम कितना कोशिश कर लो, नहीं हिंदू करूंगा, नहीं मुसलमान करूंगा, मैं भारतीय के तौर पर आपके सामने पेश आऊंगा। लेकिन यहाँ जो नमाज अदा करने आते हैं, जो आपके पीछे, आपकी मान मत के पीछे जो है अल्लाह की इबादत करते हैं, उनमें से कितनों को आप मना पाए हैं जो आज इमाम साहब की बात मान लें और कह दें कि ना सोच सोच ही नहीं रहा मैं भारतीय हूँ?
है। जी जी, क्या बात तुमने कही है, गजब की बात तुमने आज करी है। मेरे यहाँ कभी आप जुमे के दिन आके देखना, मेरे यहाँ दिल्ली से बहुत दूर दूर से स्पेशल मेरे पीछे नमाज पढ़ने जुमे में आते हैं। वो कहते हैं कि इमाम साहब भारत और भारतीयता की बात करते हैं। यहाँ पर आज तक हमने कोई ऐसी बात नहीं सुनी। इंसान और इंसानियत और भारत और भारतीयता हर जुमे के खुतबे में मिलती है, तो पूरे दिल्ली से अलग अलग जगहों से सिर्फ मेरे पीछे नमाज पढ़ने आते हैं, बहुत बड़ी तादाद में।
और यहाँ तादाद में लोग आते हैं, और ये तादाद अल्लाह करे इंशाल्लाह बढ़ती ऐसे चली जाए।
बढ़ेगी जब हम ईमानदारी से किसी कार्य को करते हैं ना, जो कि हम उस काम को लेके चलेंगे तो उसमें बरकतें होती हैं, कामयाबी होती है। क्योंकि मुझे राजनीति से कोई लेना देना नहीं, मुझे पार्टियों से लेना देना नहीं। मेरे सामने इंसान, इंसानियत, भारत और भारतीयता मेरे लिए सबसे इम्पोर्टेंट है।
आप ये कह रहे हैं पार्टी से लेना देना नहीं है, लेकिन वो वो जो चश्मा लगेगा उसमें सबसे पहले एक चश एक आपकी आंख में संघ होगा, दूसरी आंख में मोदी दिखाई देंगे।
नहीं, देखिए ये अपना अपना सोचने का और देखने का नज़रिया है।
जो मुझे दिखता है, मुझे भारत दिखता है, जो दिख रही है वो आपस में हम एक दिखते हैं, उसी को आगे।
हम्म।
ये बहुत बड़ी कमी है जो हमारी तरफ से हमारे जगह कोई पूरा कर नहीं पाया। आज हमें उन सबसे ऊपर उठ के ही एक होके जाना है। एक होने के लिए एक ही रास्ता है, एक इंसान और इंसानियत, भारत और भारतीयता। इसके अलावा आपके पास किसी भी चीज़ में चली जाओ रूबिका, आपको सिवाय राजनीति के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। यहाँ आपको देश मिलेगा, यहाँ आपको इंसानियत मिलेगी। यही हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट है। यही एक होने का माध्यम हमारे पास होगा।
क्या इस्लाम, इंसानियत और भारतीयता, ये तीनों एक धागे में आ सकते हैं?
जी बिल्कुल। देखिए, इस्लाम का इस्लाम हो या कोई भी मज़हब हो, सारे मज़हब अच्छी बात सिखाते हैं। तमाम जितने भी धर्म हैं अच्छी बात बोलेंगे। कोई भी महापुरुष धर्मों के, उन्होंने भी अच्छी बातें बोली हैं।
तो फिर ऐसा क्यों प्रतीत होता है जैसे ये मुफ्ती साहब हैं, आपने कहा कि मैंने तो मोहब्बत का पैगाम पहुंचाने के लिए वहां पर जाने का फैसला किया, लेकिन ये जो लिख रहे हैं, जो फतवा आपके खिलाफ जारी किया है, ये बताता है कि इस्लाम इस बात की इजाज़त नहीं देता है।
जी। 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 जी।
और इसीलिए मैंने कहा कि या तो आप सही हैं या ये मुफ्ती साहब सही हैं, और ऐसा कोई बिंदु आ नहीं सकता कि आप दोनों एक जगह सही हों।
दरअसल यही है, इसी मानसिकता को बदलना है अब, जो नफरत की है, कट्टरता की है, इसी मानसिकता को बदलने की अब ज़रूरत आ गई है और हम सबको यही करना पड़ेगा। आज हमें अपने देश को अगर विश्व गुरु बनाना है ना, हमें जातियों से, धर्मों से और सबसे ऊपर उठकर एक होना होगा भारतीय। आप यकीन माने कि वो दिन दूर नहीं कि हमारा भारत विश्व गुरु बनेगा।
इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया इतना वक्त हमें देने के लिए और ईमानदारी से इतनी बातें कहने के लिए इमाम साहब, और अपना खूब ख्याल रखिएगा आप।
बहुत शुक्रिया,
बहुत से ऐसे लोग हैं जो आपकी बातों को सुन के आज सुकून में होंगे, बहुत से ऐसे लोग हैं जो अब तक शिकायत कर रहे होंगे और शायद आपकी बातों को सुनकर बेहतर फील कर रहे होंगे। लेकिन आपने देखा उस पूरे इंटरव्यू में अगर मैं गिनने जाऊं तो सबसे ज़्यादा अगर किसी किसी शब्द का इस्तेमाल हुआ है तो वो है भारतीय, और फिर नंबर आएगा इंसानियत का। बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया आपका भी।
News18 इंडिया पर ऐसे ही कुछ और साक्षात्कार आपके सामने होंगे। वो लोग कभी नहीं दूर होंगे आपसे जो न्यूज़ मेकर हैं। स्क्रीन पर आपके पास हर खबर पहुंचेगी न्यूज़ 18 इंडिया। नमस्कार।